हेलो बच्चों, आज की कक्षा में हम सीखेंगे Anuched lekhan। ये Anuched lekhan क्या होता है? बच्चों, मैं आपको बताती हूँ। Anuched lekhan किसी विषय पर मन में आने वाले भावों और विचारों को आठ से दस वाक्यों में लिखना Anuched lekhan कहलाता है। आगे देखेंगे कि अनुच्छेद लिखते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला, सारी बातें क्रम से लिखी जाए। दूसरा, भाषा सरल हो। तीसरा, वाक्य छोटे हों। चौथा, किसी बात को दोहराया न जाए। आइए देखते हैं एक अनुच्छेद। आज के अनुच्छेद का विषय है अभ्यास का महत्व। आइए देखते हैं इस विषय पर हमें कैसे लिखना चाहिए। यदि निरंतर अभ्यास किया जाए तो किसी भी कठिन कार्य को किया जा सकता है। ईश्वर ने सभी मनुष्यों को बुद्धि दी है। उस बुद्धि का इस्तेमाल तथा अभ्यास करके मनुष्य कुछ भी सीख सकता है। अर्जुन तथा एकलव्य ने निरंतर अभ्यास करके धनुर्विद्या में निपुणता प्राप्त की। उसी प्रकार वरदराज ने, जो कि एक मंद बुद्धि बालक था, निरंतर अभ्यास द्वारा विद्या प्राप्त की और ग्रंथों की रचना की। उन्हीं पर एक प्रसिद्ध कहावत बनी, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। यानी जिस प्रकार रस्सी की रगड़ से कठोर पत्थर पर भी निशान बन जाते हैं, उसी प्रकार निरंतर अभ्यास से मूर्ख व्यक्ति भी विद्वान बन जा सकता है। यदि विद्यार्थी प्रत्येक विषय का निरंतर अभ्यास करें तो उन्हें कोई भी विषय कठिन नहीं लगेगा और वे सरलता से उस विषय में कुशलता प्राप्त कर सकेंगे। कहा भी गया है कि परिश्रम ही सफलता की कुंजी है। तो इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे एक नए अनुच्छेद के साथ। धन्यवाद।